Now next page 107, ये पढ़ाया जाएगा। सी ऑल ऑफ यू। पिछले पैराग्राफ में तुम लोगों ने पढ़ा अब तक कि अम्मा के लाड़ प्यार दुलार की अधिकता से रमा का पुत्र जिद्दी व स्वेच्छाचारी हो गया था। उसे खान पान रहन सहन का कोई शालीन ढंग नहीं आता था, जिसे देखकर रमा ने दुखी होकर अम्मा से जब कहा कि अम्मा आपने तो इसे बिगाड़ कर रख दिया है, तब रमा की बात सुनकर सी नाउ दिस पेज, दादी अम्मा ने हँसते हुए बड़े ही सरलता से कहा कि अरे बचपन में कौन जिद नहीं करता, रामेश्वर भी ऐसे ही करता था और बेटू भी सचमुच उसी पर पड़ा है। समय आने पर सब अपने आप छूट जाएगा। अरे यही तो उम्र होती है जिद करने की, खेलने खाने की। साल दो साल करेगा, इसके बाद तो जब बड़ा होगा अपने आप सब कुछ छूट जाएगा। और यह कहती हुई वह मुग्ध होकर, मोहित होकर, उसके क्रियाकलापों से मोहित होकर गोद में बैठे हुए बेटू के बालों में बड़े स्नेह से उंगलियाँ फिराने लगी। अम्मा की यह बात सुनकर रमा खून का घूंट पीकर रह गई। रमा को बहुत क्रोध आया, वह लेकिन बेबस थी, लाचार थी, क्योंकि रमा की इच्छा हुई कि बेटू को अपने साथ ले जाए, परंतु एक साल का पप्पू ही उसे इतना परेशान कर रखा था कि वह दोनों को एक साथ रखने का साहस नहीं जुटा पा रही थी। ठीक है, आगे वह चाह करके भी कुछ नहीं कर पाई और बंबई चली गई। बंबई जाते ही उसने अम्मा के पास खरी खरी भाषा में अर्थात स्पष्ट शब्दों में पत्र लिखना आरंभ किया। और जैसे ही बेटू चार साल का हुआ तो रमा ने पत्र में लिखा कि अम्मा उसे वहाँ के किसी नर्सरी स्कूल में भर्ती करवा दीजिए, कम से कम वह तमीज तो सीखेगा, वह अच्छी आदतें सो, आ, आ, अच्छी आदतें तो सीखेगा। ठीक है। रमा की चिट्ठी पढ़कर अम्मा को लगा कि उसकी बहू का दिमाग बौरा गया है, वह पगला गई है। भला चार साल का दूध पीता बच्चा कहीं स्कूल जा सकता है? इसलिए अम्मा ने रमा के पत्र पर ध्यान नहीं दिया और वह अपने ही धैर्य से उसका पालन पोषण करती रही। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ, दिस पैराग्राफ। दो साल बाद फिर रमा और रामेश्वर अपने तीन साल के पप्पू को लेकर आए। छोटे बेटे का नाम क्या था? पप्पू। उसको लेकर दो साल के पश्चात रमा और रामेश्वर अपनी अम्मा के पास आए। पप्पू ने अंग्रेजी की छोटी-छोटी कविताएँ याद कर रखी थी और बड़े अदब के साथ बोलता था। अर्थात छोटा बेटा पप्पू मेधावी था, सुशील था, अच्छे मैनर्स रमा ने सिखाए थे तो बड़े अदब के साथ, बड़े मैनर्स के साथ सबसे वह बातें करता था। और अभी दो महीने पहले ही रमा ने उसे वहाँ के अंग्रेज़ी स्कूल में भर्ती करवाया था। परंतु बेटू वैसा ही था, जिस हालत में रमा उसे छोड़ गई थी। भले ही वह उम्र में पप्पू से बड़ा हो गया था, लेकिन सारे उसकी हरकतें, आदतें, स्वभाव, बोलचाल सब कुछ उसका वैसे ही था। रमा उठते बैठते रामेश्वर से कहती, अर्थात रमा दुखी होती थी। दोनों बच्चों में तुलना करती थी कि एक बच्चा कितने अच्छे से, कितने अच्छे से वह बिहेव करता है, उसके पास इटिकेट्स हैं, मैनर्स हैं, परंतु बेटू को यह सब कुछ नहीं पता है, इसलिए वह क्षुब्ध होती थी, दुखी होती थी और अपने पति रामेश्वर से वह कहती थी कि जैसे भी हो, इस बार बेटू को अपने साथ वह ले जाना चाहती है और यही हाल रहा तो इसकी ज़िंदगी चौपट हो जाएगी। यह भी कोई ढंग है भला? वह अपने बेटे के भविष्य के लिए चिंतित है। उसे अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास है और उसके दोनों बच्चे हैं, इसलिए वह दोनों बच्चों को चाहती है कि दोनों बच्चों का भविष्य सुधरे। जिस प्रकार पप्पू की अच्छी परवरिश हो रही है, उसी प्रकार उसके बड़े बेटे बेटू की भी परवरिश अच्छे ढंग से हो। ठीक है, आगे। अम्मा को बड़ा दुख होगा, फिर बेटू तुम्हारे पास जरा भी तो नहीं रह आता, वह अम्मा को छोड़कर कैसे रहेगा, ये सारी बातें सोच लो। रामेश्वर इस प्रसंग को जैसे टालना चाहता था। जब जब रमा रामेश्वर से बेटू को ले जाने की बात कहती थी तो रामेश्वर यह कह करके इस बात को टालने का प्रयास करता था कि तुम सोच लो, अगर तुम तुमने बेटू को अम्मा के पास छोड़ने का निर्णय लिया था, जो पहले बताया जा चुका है, और अगर हम लोग बेटू को लेकर जाएँगे तो अम्मा को बड़ा दुख होगा, क्योंकि अम्मा के अकेलेपन का वही एक सहारा है। और बेटू को रखने के निर्णय को सुनकर, फैसले को सुनकर अम्मा देखो कितनी प्रसन्न हुई थी। और अगर इस समय हम लोग अम्मा को लेकर के जाएँगे तो अम्मा को बड़ा अफसोस होगा। तो और दूसरी चीज़, बेटू भी तुम्हारे पास तो जरा भी नहीं आता, क्योंकि वह तो अम्मा से बहुत हिलमिल गया है। वह अम्मा को भला छोड़कर कैसे जाएगा? तुम ये सारी बातें सोच लो। यह कहते हुए रामेश्वर उसके हर बार हर अनुरोध को टालने का प्रयास करता था। ठीक है, अम्मा के दुख की बात मैं मानती हूँ, रमा ने अपने आवेश को दबाते हुए कहा, पर जब उन्हें लिखा कि स्कूल में डाल दो तो उनसे नहीं हुआ।
रमा भी बड़ी दुविधा में है और वह अम्मा को भी ठेस नहीं पहुंचाना चाहती है। इसलिए उसके मन में भी यह एहसास है कि अम्मा को, बेटू को पाकर अम्मा बहुत प्रसन्न रहती है। इसलिए उसने अपने पति से कहा कि वह अम्मा के दुख को मानती है, जानती है, लेकिन जब उसने अम्मा से कहा था कि बेटू को अच्छे स्कूल में डाल दे, क्योंकि बच्चों की प्रथम पाठशाला परिवार के बाद, माता के बाद स्कूल होती है तो अब उसे स्कूल में जाना चाहिए क्योंकि उसकी उम्र स्कूल जाने की है, लेकिन अम्मा ने उसका स्कूल में अभी तक भर्ती नहीं कराया। ठीक है।